हेलो फ्रेंड्स वक्त है आपका अपने यूट्यूब चैनल साजी स्टेडी चैनल में दोस्तो आज हम आपके लिए 15 कोश्चन लेकर आए हैं जो कि आपके आने वाले एक्जाम HRTC कंडक्टर और क्लर के एक्जाम के लिए हेलफुल होंगे तो चलिए दोस्तो स्टार्ट करते ह कौन से जिले में है तो इसका राइट अंसर होगा चमबा जिले में उसके बाद है कॉस्चन नमबर दो सुके सत्यग्रह का नीतरी तो किस ने किया था तो इसका राइट अंसर होगा पंडित पदम देव जीने उसके बाद है कॉस्चन नमबर त्री तीथन गाटी हिमाचल प पर उसके बाद है कॉस्चिन नमबर 5 हिमाचल परदेश वार काउंसलिंग के पहले अद्यक्स कौन थे तो इसका राइट अंसर होगा इंदर सी उसके बाद है question number six हिमाचल परदेश फसल विविदी करण समवर्धन प्रयोजना को किस देश द्वारा दुतिया सहता दी जा रही है तो इसका right answer होगा जापान के द्वारा उसके बाद है question number seven पिंक सिटी जापूर के लिए हिमाचल परदेश के कौन सी जगा से ट्रेन सेवा सुरू की जाएगी तो इसका right answer होगा उन्ना जिला के दौलपूर चौक से तो दोस्तो पिंक सीटी जाएपुर के लिए हिमाचल परदेश की उन्ना जिला के दॉल्थ पूर्चौक से जो है वो ट्रेन सेवा सुरू की जाएगी उसके बाद कॉस्चन नमबर आठ नाको जील किनौर के किस उपमंडल में पड़ती है तो इसका राइट अंसर होगा पूह उपमंडल में उसके बाद कॉस्चन नमबर नाइन सतलूज नदी की नौर के किस स्थान पर प्रवेश करती है तो इसका राइट अंसर होगा सिपकी दर्रा उसके बाद है कॉश्चन नमबर 10 सतलूज की सबसे बड़ी साहिक नदियां कौन सी है तो इसका राइट अंसर होगा स्पिती और बस्पा उसके बाद है कॉश्चन नमबर 11 डगसाई किस राजा के रियासत की जागीर थी तो इसका राइट अंसर होगा महराजा पतियाड़ा उसके बाद कॉस्चन नमबर 12 जूरी में बेड परजनर के इंदर की स्थापना कब होई तो इसका राइट अंसर होगा 1965 में उसके बाद कॉस्चन नमबर 13 भाखडा बांध से बिलासपूर कस्बे के लिए विदुद उसके बाद कॉस्चन नमबर 14 हिमाचल परदेश के सोलन जिले में जिबसम धातू किस स्थान पर पाई जाती है तो इसका राइट अंसर होगा कुठार उसके बाद कॉस्चन नमबर 15 हिमाचल परदेश में मकर नामक धार्मिक नरित्या किसक सित्र में काफी पड़ चलिते है तो इसका राइट अंसर होगा लहास पिती तो दोस्तों ये थे 15 important questions जो कि आपके आने वाले exam HRTC conductor और clerk exam के लिए helpful होंगे तो दोस्तों आप इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करें और हमें बताएं कि वीडियो कैसी लगी धन्यवाद